जिस तरह से बदायूं की राजनीति गर्मा रही है, उसको देखते हुए जो भाजपा के जो नेता हैं, दिग्गज नेता हैं, वो छोड़ करके कहीं ना कहीं सपा में शामिल हो रहे हैं। अब देखना ये होगा कि 2022 की जो राजनीति है या जो पारा चढ़ रहा है वो चढ़ करके कहाँ पहुँचता है। आने वाले जो 14 फरवरी को चुनाव हैं उसमें जा कर के जो है किस तरफ वोट जाएगा, अब देखने वाली बात है। अगर News World India की टीम आज पहुंच चुकी है दातागंज 117 विधानसभा पे और हम यहां से बात करेंगे बीएसपी बीएसपी का जो प्रत्याशी हैं, यहां से घोषित प्रत्याशी हैं रचित गुप्ता। अब देखने वाली बात है कि बीएसपी अन्य पार्टियों की अपेक्षा उनमें मंथन शुरू है, किसको प्रत्याशी घोषित किया जाए, किसको उतारा जाए। इसको देखते हुए कई बदायूं से दिग्गज नेता पार्टी छोड़ छोड़ के दूसरी तरफ चले गए हैं। आज अगर हम बात करेंगे यहाँ से जो प्रत्याशी हैं रचित गुप्ता, उनसे जानेंगे कि एक बड़ा जो है मुद्दा भी है, एक बड़ा समस्या भी है कि जिस तरह से वर्चुअल मीटिंग पंद्रह तक जैसे कि प्रशासन ने रोक लगा दी है, किसी तरह की मीटिंग नहीं कर सकते, किसी तरह की नहीं कर, तो क्या डिजिटल माध्यम से कैसे संभव हो पाएगा?
आजकल सोशल मीडिया का टाइम है और डिजिटल माध्यम ही एक ऐसा माध्यम है कि हम जल्द से जल्द लोगों के पास पहुंच पाएंगे। बीजेपी ने इसको लगा के अपनी एक बिल्कुल जिसे कहते हैं हतोत्साहित वो हो चुके हैं, क्योंकि उनकी सारी रैलियां तो फेल हो गई थी और पंद्रह तक जब आचार संहिता इन्होंने लगाई है और उसी दिन ये लगा देते कि पंद्रह तक हम रैली कर सकते हैं या परमिशन ले सकते हैं। पंद्रह तक तो वो परमिशन हम सिर्फ इसलिए नहीं ले सकते, आदरणीय बहन जी का जन्मदिन उस दिन मनाया जाता और पूरे देश में, पूरे प्रदेश में ऐसा जनसैलाब उमड़ जाता कि बीजेपी को पता चल जाता हाशिए पे पहुंच चुकी है। और आज दिन भर में मैंने जो अभी थोड़ी देर में मीटिंग में था लेकिन न्यूज़ में देख रहा था कि आदरणीय स्वामी प्रसाद मौर्य जी भी भाग गए, हमारे पड़ोस की विधानसभा से रोशन लाल वर्मा जी भी भाग गए। ऐसी भगदड़ मची है कि वो उस भगदड़ को रोकने में भी नाकामयाब हैं। और डिजिटल मार्केट, डिजिटल माध्यम से अगर कन्वेसिंग होगी तो ठीक है, हमारे देश की जनता ठीक रहेगी और हम लोग अच्छी तरीके से वो भी मैनेज कर लेंगे, कोई बात नहीं।
जिस तरह से रजित जी, जिस तरह से बीजेपी में भागम भाग पड़ी है, सपा में लोग शामिल हो रहे हैं, तो क्या लगता है कि 2022 में बीएसपी को कितना फ़ायदा हो पाएगा?
आप देखिए, जो लोग भाग रहे हैं वो लोग बीजेपी में भी कहीं बाहर से ही आए थे, बीएसपी का प्रोडक्ट थे। जो लोग भागे हैं, दोनों आज जो भागे हैं वो बीएसपी का प्रोडक्ट थे। और हमारा वोटर, आज सुबह भी एक पत्रकार महोदय मुझसे बात कर रहे थे तो मैंने कहा हमारा वोटर बहुत साइलेंट है, बहुत शांति से अपना काम करेगा और इस भगदड़ को ये दिखा रहे हैं कि बीजेपी कहीं है ही नहीं अब, और एंटी बीजेपी वोटिंग होगी और 100 परसेंट बीएसपी अपनी सरकार 2022 में बनाएगी।
एक देखने को ये भी मिल रहा है कि अगर 2022 की बात की जाए तो 2022 में जैसे कि एक मुकाबला था सपा और भाजपा का, तो अब तो धीरे धीरे लगता है कि जो है सपा और बीएसपी का ही मुकाबला देखने को मिलेगा। रजत जी, मैं आगे जानना चाहूँगा कि आप जो विधानसभा में चुनाव के लिए आए हैं तो अपने जो है चुनावी मुद्दे क्या हैं, किस स्तर के मुद्दे लेकर के आप ज़मीनी स्तर पर उतर रहे हैं, जिनको जनता के समझ क्या लेकर के जा रहे हैं?
सबसे अहम मुद्दा मेरी विधानसभा का जो मैंने तीन चिन्हित करे हैं, शिक्षा, चिकित्सा और सड़क, और इसके बाद बेरोज़गारी सबसे बड़ा मुद्दा है, जो पिछली गवर्नमेंट ने हमारे यहाँ ज़्यादातर प्रदेश में लड़के हमारे पढ़े लिखे बेरोज़गार घूम रहे हैं। मैं रोज़गार देने की पूरी कोशिश करूँगा।
ये थे हमारे साथ 117 विधानसभा दातागंज की बात की जाए तो घोषित प्रत्याशी थे बीएसपी से, और इनका मानना भी है कि जो युवाओं को रोजगार है और जो 117 विधानसभा के लिए जिस चीज़ की आवश्यकता है आगामी आने वाले समय में अगर बीएसपी की गवर्नमेंट बन के आती है तो हम उनको उस जो है संभवतः पूरा करने की कोशिश करेंगे। कैमरा पर्सन नियाजी के साथ Vijay Rathore, News World India, Badaun.